नमस्कार दोस्तों मैं विशाल आपका स्वाद करता हूँ टोरेंट गेमिंग चैनल में और दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे बेट में दे डार्क नाइट राइसे गेम अपने एंडुरेट फोन में कैसे डाउनलोड कर प्ले कर सकते हो तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर बगल वाले नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा देना जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो guys सबसे बिले आपको Batman The Dark Knight Rises Game के APK और OBV file को download कर लेना है और इसकी download link मेंने description में provide कर रखी है वहाँ से आपको इस game के APK और OBV file को download कर लेना है download करने के बाद आपको Jade Archiver app open कर लेना है अगर आपके पास Jade Archiver app नहीं है तो आप Google Play Store से Jade Archiver app को download कर सकते हो Jade Archiver app open करने के बाद आपको थोड़ा नेचे scroll करना है और download वाले folder पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको Batman The Dark Knight Rises Game की OBV file मिल जाएगी और इस file की size है 364 MB फिर इसके बाद आपको The Dark Knight Rises के APK पर क्लिक कर देना है फिर आपको install वाले button पर क्लिक कर देना है और इस APK की size है 12 MB और यह हमारा APK install हो गया है इसके बाद आपको done वाले option पर क्लिक कर देना है फिर इसके बाद आपको OBV file पर क्लिक करना है फिर इसके बाद आपको extract hair वाले option पर क्लिक कर देना है और यह हमारी file थोड़ास time लेगी extract होने में तो आपको थोड़ी दिर wait करना है और guys यह हमारी file extract हो गई है और extract होने के बाद हमारी file की size हो जाएगी 1.78 GB फिर इसके बाद आपको OB file पर long press करना है फिर इसके बाद आपको cut वाले option पर click करना है फिर आपको back आना है और Android वाले folder पर click करना है फिर इसके बाद आपको data वाले folder पर click करना है और फिर आपको यहाँ पर यह file paste कर देनी है और यह file थोड़ा time लेगी paste होने में तो आपको थोड़ी दिर wait करना है तो guys यह हमारी file paste हो चुकी इसके बाद आपको back आना है और The Dark Knight Rises के APK को open कर लेना है open करने के बाद यह game आपको Chinese language में मिलेगा और game की language को change करने के लिए आपको उपर से third वाले option पर click करना है फिर इसके बाद आपको second वाले option पर click करना है फिर इसके बाद आपको back आ जाना है और यह हमारे game की language change हो गई है इसके बाद आपको new game वाले option पर click कर देना है और guys यह हमारा game start हो गया है और यह game सबी devices में work करेगा वो भी बिना किसी lag हुए और इस game में आपको बहुत सारे missions मिलते हैं कि आपको complete करने होते हैं और guys आप इस game के graphics दे सकते हो कितने शांदार है और आपको Batman the Dark Knight Rises game को download करने में या फिर install करने में कोई भी problem आती है तो आप मुझे comment करके बता सकते हो और अगर आपको यह video अच्छी लगी हो है तो इस video को like कर देना और अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेर करना और अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल वाले notification bell icon को दबा देना थेंक्स फॉर वाचिंग इस video झाले प्राइब कर दो च समस्क्राइब कर दिस हो झाल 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 झाल